हेलो यूपीएससी एस्पिरेंट्स, देखिए <clears throat> आज हम political science international relation year 2005 जो है UPSC optional subject paper two का क्वेश्चन देखने जा रहे हैं। ये सेक्शन बी का क्वेश्चन नंबर वन है। इसके अंतर्गत जो है चार प्रश्न हैं और किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर देने हैं। ठीक है, <clears throat> आइए देखते हैं। Question number one, comment on any three of the following in about two hundred words each. हमें जो है इसमें चार प्रश्नों में किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर देने हैं 200 शब्दों की शब्द सीमा को ध्यान में रखते हुए। और वन ए है कि इंडियाज इंटरेस्ट इन आसियान, ठीक है, मतलब भारत का आसियान के जो ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, <clears throat> association of South East Asian nation, इसमें भारत की स्टेक क्या है और इस क्षेत्र को लेकर भारत की इतनी दिलचस्पी क्या है, इतना इंटरेस्ट क्यों लेता है, पता है क्यों? क्योंकि ये ऑर्गेनाइजेशन एक रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि economic prosperity, peace and stability इधर बहुत है। और ये जो है एक प्रकार से कह सकते हो कि एक सफल ऑर्गेनाइजेशन के दृष्टिकोण से देखा जाता है। ठीक है, कई एक ऑर्गेनाइजेशन बनते हैं जैसे सार्क वगैरह बना तो वो इतना सक्सेसफुल नहीं हुआ, लेकिन आसियान बहुत ही सक्सेस जो है किया है इकोनॉमिक प्रोस्पेरिटी को लेकर, इसलिए भारत के स्टेक और इंटरेस्ट इसमें अधिक रहते हैं। ठीक है, वन भी देख ली, India claim for acceptance as a nuclear power. स्वाभाविक सी बात है 1974 में ड्यूरिंग इंदिरा गांधी रिजीम, फिर 1998 में ड्यूरिंग अटल बिहारी वाजपेयी रिजीम, भारत जो है कह सकते हो न्यूक्लियर पावर्स बन पाया। ठीक है, हमने स्माइलिंग बुद्धा करके दो परमाणु परीक्षण किए। तो इसको लेकर पूरी दुनिया में अब भारत को लेकर एक्सेप्टेंस बने या स्वीकार्यता मिले कि भारत एक न्यूक्लियर पावर्स है। हम तो कहते हैं कि दुनिया माने या ना माने, India is a nuclear power, Bharat is a nuclear power state. ठीक है, क्वेश्चन नंबर सी देखिए, India is a leader of non alignment movement. और स्वाभाविक सी बात है, आज़ादी के उपरांत जो है जब पूरी दुनिया दो भाग में बटी हुई थी तो उस दौरान पंडित नेहरू ने अथक प्रयास किया और एक तीसरी दुनिया के लोग, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ और न्यूली इमर्ज जो है डेवलपिंग नेशन और न्यूली इमर्जिंग कंट्री को जो है एकत्रित किया और उसमें जो है टिटो वगैरह थे, नासिर वगैरह थे और नेहरू भी थे। ठीक है, और तो भारत इसका हमेशा नेतृत्व करता रहा है। और डी नंबर में देखो वन डी का emerging area of cooperation between India and Japan, Bharat और जापान के संबंधों के बारे में यह प्रश्न है। और कौन कौन से ऐसे इमर्जिंग एरिया है, उभरते हुए क्षेत्र हैं जिसमें भारत और जापान के रिश्ते और प्रगाढ़ हो सकते हैं और मजबूत हो सकते हैं। ठीक है, तो आशा करता हूँ चारों प्रश्न समझ में आ गए होंगे। So that's all, thank you, have a great day, जय हिंद।